Hello dear students, welcome to Myacademy. बच्चों क्या हालचाल है? तो बच्चों लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने एनिमल किंगडम चैप्टर कंप्लीट कर लिया था। बच्चों आज हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, वो है मॉर्फोलॉजी ऑफ flowering plant. तो बच्चों देखते हैं chapter morphology of flowering plants. तो बच्चों यहाँ पर सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट बात हम देख रहे हैं कि मॉर्फोलॉजी क्या होती है flowering plant के लिए, यानी प्लांट की मॉर्फोलॉजी क्या होती है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले देखो बच्चों, what is plant morphology. बच्चों यहाँ पर जो ये मॉर्फोलॉजी वर्ड है ये दो वर्ड से मिलकर के बना है। वो दो वर्ड कौन-कौन से बच्चों? एक वर्ड है मॉर्फी, क्या मतलब होता है उसका? मॉर्फी का मतलब होता है फॉर्म्स और फीचर्स। और दूसरा वर्ड है यहाँ पर लॉजी, जो किससे बना हुआ है? लोगोस से बना हुआ है। और लोगोस का मतलब क्या होता है बच्चों? टू स्टडी। यानी यहाँ पर मॉर्फोलॉजी का मतलब क्या है बच्चों? फॉर्म्स को या फीचर्स को स्टडी करना। प्लांट के रिलेटेड बात कर रहे हैं तो प्लांट के फॉर्म्स और फीचर्स जो हैं बच्चों उनकी स्टडी को ही हम क्या बोलेंगे? मॉर्फोलॉजी बोलेंगे। तो बच्चों कैसे हम इसको डिफाइन कर सकते हैं? हम इसको डिफाइन कर सकते हैं कि it is, it is the branch, it is the branch of biology, is the branch of biology that deals with, that deals with the study of, किसकी study? Study of external forms, external forms and features, external forms and features of different plant parts. कौन-कौन से डिफरेंट प्लांट पार्ट्स होते हैं बच्चों जिसकी स्टडी हम मॉर्फोलॉजी में करते हैं? इस चैप्टर में जो टॉपिक्स आप पढ़ते हो, different plant parts like root, root की स्टडी करते हो आप, stem, leaf, flower, fruit, seeds. तो बच्चों ये सारे वो डिफरेंट प्लांट पार्ट्स हैं और इनकी स्टडी जो है बच्चों उसे ही हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे प्लांट मॉर्फोलॉजी। और बच्चों ये जो प्लांट मॉर्फोलॉजी है इसके अंदर हम स्पेशली बात कर रहे हैं इस चैप्टर में किसकी? एंजियोस्पर्मिक प्लांट की। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर प्लांट के जब एक्सटर्नल फॉर्म की बात करते हैं बच्चों तो प्लांट को मेनली जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है बच्चों उसे हम मेनली दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड करते हैं। कौन-कौन से? एक होता है शूट सिस्टम, एक होता है शूट सिस्टम और दूसरा होता है बच्चों रूट सिस्टम। तो मेन दो पार्ट होते हैं, shoot, shoot system and root system. बच्चों यहाँ पर जो, अ, शूट सिस्टम है वो कौन सा पार्ट है? वो, अ, जो जमीन के ऊपर होता है प्लांट का पार्ट वो है। और जब हम रूट सिस्टम की बात कर रहे हैं बच्चों तो कौन सा पार्ट होगा जो जमीन के अंदर होता है, वो होगा रूट सिस्टम। तो यहाँ पर बच्चों कौन से हैं डिफरेंट पार्ट? कुछ पार्ट ऐसा है बच्चों जो अंडरग्राउंड है, जमीन के नीचे है यहाँ पर। और ये जो अंडरग्राउंड पार्ट होता है बच्चों, इसे हम क्या बोलते हैं? रूट है। और रूट के अंदर भी हम क्या देखते हैं बच्चों कि कुछ इस तरीके से ब्रांचिंग्स हो सकती हैं। सेकेंडरी रूट, उसकी भी ब्रांचिंग हो सकती है, टर्सरी रूट्स कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होती है। ऐसे ही जमीन के ऊपर जो पार्ट होगा बच्चों, वो पार्ट कौन सा होगा? शूट वाला। और इनकी भी ब्रांचिंग्स वगैरह जो है वो होती हैं बच्चों, कुछ ब्रांचेस वगैरह बनते हैं कुछ इस तरीके से प्लांट के अंदर। इनके ऊपर लगे होते हैं लीव्स, फ्लावर, फ्रूट, ये सारी चीज़ें जो है वो लगी हुई होती है। जैसे हम यहाँ पर बना रहे बच्चों, ये है लीव्स कुछ इस तरीके से। और यंग लीफ जो है वो कहाँ से बन रही है बच्चों? इसके टिप पे से यहाँ से बन रही है लीफ प्राइमोडिया। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से ब्रांचेस के ऊपर क्या लगे होते हैं? ब्रांचेस के ऊपर लीव्स जो हैं वो लगे हुए होते हैं। मेन स्टेम के ऊपर भी हो सकता है, जो मेन स्टेम के ऊपर लीफ होता है उसे हम कोलाइन लीफ बोल देते हैं, जो ब्रांचेस के ऊपर लीफ होता है उसे रैमल लीफ बोलते हैं बच्चों। इनके बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे। उसके अलावा यहाँ पर और क्या हो सकता है बच्चों? उसके अलावा यहाँ पर फ्लावर्स प्रेजेंट हो सकते हैं। ये देख रहे हो आप फ्लावर्स कुछ इस तरीके से फ्लावर्स हो सकते हैं। और जब ये फ्लावर की ओवरी बाद में मैच्योर हो जाती है बच्चों, तो वो किस में कन्वर्ट हो जाती है? वो कन्वर्ट हो जाते हैं फ्रूट्स के अंदर। इनके ऊपर एंजियोस्पर्मिक प्लांट है बच्चों, एंजियोस्पर्मिक प्लांट के अंदर फ्रूट्स प्रेजेंट होते हैं, तो फ्रूट्स वगैरह भी यहाँ पर ऐसे प्रेजेंट हो सकते हैं। तो ये डिफरेंट पार्ट हैं किसके? प्लांट के। कितने मेन पार्ट में डिवाइड किया है? दो मेजर पोर्शन, दो मेजर पार्ट के अंदर डिवाइड किया हुआ है बच्चों। एक होता है रूट सिस्टम और एक होता है शूट सिस्टम। जो जमीन के नीचे है वो रूट सिस्टम है बच्चों। अब यहाँ पर रूट सिस्टम के अंदर यदि हम पार्ट्स की बात करें बच्चों, इसे हम क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे प्राइमरी रूट। प्राइमरी रूट की जो ब्रांचिंग्स होती है बच्चों, उन्हें हम क्या बोलते हैं? उन्हें हम बोलते हैं सेकेंडरी रूट। सेकेंडरी रूट की भी जो ब्रांचिंग होगी बच्चों, उसे क्या बोल दोगे? उसे बोल दोगे tertiary root. Primary root, secondary root, tertiary root. ये जो सेकेंडरी और टर्सरी रूट्स हैं बच्चों, इन्हें हम कंबाइंडली लेटरल रूट्स भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? लेटरल रूट्स। और ये सारा का सारा रूट जो है वो क्या बनाएगा? वो रूट सिस्टम का फॉर्मेशन करेगा। बिल्कुल ऐसे ही जो जमीन के ऊपर वाला पार्ट है बच्चों, यहाँ पर क्या देख रहे हो आप, ये वाला पार्ट जो है this is main stem. Main stem जो होता है बच्चों, उसकी ब्रांचिंग्स भी होती है। ये देख रहे हैं हम इसकी ब्रांचेस, और इनके ऊपर लगे हुए हैं क्या, ये लगा हुआ है लीफ, ये है फ्रूट, ये है फ्लावर। तो ऐसे डिफरेंट पार्ट्स जो हैं वो लगे हुए हैं। अब यहाँ पर वो सारा पार्ट बच्चों जो ज़मीन के ऊपर आपको दिख रहा है, इस पूरे पोर्शन को हम क्या बोलते हैं? ये पूरा का पूरा पोर्शन क्या है बच्चों? ये है शूट सिस्टम। क्या है? Shoot system. और ये वाला पार्ट जो है बच्चों, ये क्या है? ये है रूट सिस्टम। क्या है? Root system. तो दो मेन पार्ट में डिवाइड कर लिया, रूट सिस्टम और शूट सिस्टम। ठीक है बच्चों, अब मुझे एक बात बताओ कि ये जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है बच्चों, इनके अंदर किस टाइप का लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो प्रेजेंट है? क्या इनके अंदर ऑर्गन लेवल होता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल होता है, टिश्यू लेवल होता है या सेलुलर लेवल होता है? किस टाइप, कौन सा लेवल का ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर प्रेजेंट है, बताओ बच्चों। तो यहाँ पर आप देख रहे हो क्या कि ये जितना भी फ्लावर की बात करें या फ्रूट की बात करें या लीफ की बात करें या स्टेम की बात करें, ये क्या है, इनका ऑर्गन है, यानी ये प्लांट जो है वो डिफरेंट ऑर्गन से मिलकर के बना हुआ है। तो यहाँ पर बोलेंगे कि angiospermic plants, angiospermic plants have organ, किससे बना हुआ है? ऑर्गन से। तो क्या बोलेंगे? ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इनके अंदर कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है? ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो प्रेजेंट होता है, जो कि ग्रॉसली डिवाइडेड है टू सिस्टम्स के अंदर। कौन कौन से? Root system and shoot system. Root system में primary root, secondary root, tertiary root या लेटरल रूट्स ये आते हैं। शूट सिस्टम में मेन स्टेम्स की branches, leaf, flower, fruit, seeds, ये सारे के सारे आएंगे किसके अंदर? शूट सिस्टम के अंदर ये आएंगे। ठीक है बच्चों, इतनी बातें क्लियर हो गई। अब इसके बाद बच्चों यहाँ पर मॉर्फोलॉजी में कुछ इंपॉर्टेंट बातों, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं कि यहाँ पर हम देखते हैं कि प्लांट डिफरेंट टाइप के होते हैं। उन डिफरेंट टाइप के प्लांट्स को कितने टाइम में वो अपना लाइफ स्पैन कंप्लीट करता है, हम डिवाइड कर लेते हैं बच्चों थ्री मेन पार्ट के अंदर, थ्री मेन टाइप के अंदर। कौन कौन सा? एक होता है एनुअल प्लांट्स, एक होता है एनुअल प्लांट्स। कौन से प्लांट? एनुअल प्लांट, जो अपना लाइफ साइकिल जो है एक साल में कंप्लीट कर लेंगे बच्चों, उन्हें हम क्या बोलेंगे? उन्हें हम बोल देंगे एनुअल प्लांट्स। दूसरे होते हैं biennial plants. Biennial plants क्या होंगे बच्चों? ऐसे प्लांट जो अपना लाइफ साइकिल टू इयर्स के अंदर कंप्लीट करेंगे, उन्हें हम क्या बोल देंगे? Biennial plants. तीसरा होता है बच्चों पेरेनियल प्लांट्स। क्या होते हैं? जो अपना लाइफ साइकिल जो है वो कई सालों में कंप्लीट करते हैं, मैनी ईयर्स में कंप्लीट करते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? उन्हें हम पेरेनियल प्लांट्स बोल देते हैं। ठीक है बच्चों, तो क्या बात पता पड़ी? एनुअल प्लांट्स कौन से? That complete its life cycle within one year. और ज़्यादा अच्छा क्या रहेगा बच्चों, हम इसे बोल सकते हैं विद इन वन ईयर और फ्यू वीक्स और मंथ्स। जो ग्रोइंग सीजन जो होता है बच्चों उसमें ग्रो करते हैं और उसके कंप्लीट होते होते उनका लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाता है। ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोल देते हैं, एनुअल प्लांट्स। एक साल के अंदर या कुछ महीनों में अपना लाइफ साइकिल जो है वो कंप्लीट कर लेते हैं, उन्हें हम एनुअल प्लांट्स बोल रहे हैं बच्चों। एग्जाम्पल क्या होगा बच्चों, एनुअल प्लांट के एग्जाम्पल हो सकते हैं जो, जो मोस्टली आप देखते हो कि क्रॉपिंग जो होती है बच्चों मोस्टली वो कैसी होती है, वो एनुअल टाइप के प्लांट्स होते हैं। जैसे हम बात करते हैं वीट हुआ, राइस हुआ, वीट, राइस, मेज, इसके अलावा पोटैटो, टोमेटो। तो बच्चों ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं जो कैसे हैं, एनुअल प्लांट है, एक साल के अंदर या कुछ महीनों में अपना लाइफ स्पैन कंप्लीट कर लेते हैं। बाइनियल प्लांट की बात करते हैं बच्चों, तो कैसे प्लांट होंगे जो कंप्लीट करते हैं, कंप्लीट्स इट्स लाइफ साइकिल और life span within two years. कितने साल में, दो साल के अंदर में अपना लाइफ स्पैन कंप्लीट करते हैं। फर्स्ट ईयर में वो क्या करेंगे बच्चों, उनके अंदर वेजिटेटिव ग्रोथ होगा, वो अपने साइज में बड़े होंगे, ठीक है बच्चों। और जब सेकेंड ईयर स्टार्ट होगा, सेकेंड ईयर के आ, अंदर वो क्या करेंगे, उनके अंदर रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी आ जाएगी और वो फ्लावरिंग फ्रूटिंग करेंगे और फिर अल्टीमेटली उनकी डेथ हो जाती है। तो इस तरीके से वो अपना लाइफ स्पैन जो है वो टू इयर्स में कंप्लीट करते हैं। ऐसे प्लांट्स को हम बोल देते हैं क्या, बाइनियल प्लांट। इनके एग्जाम्पल क्या हो सकते हो सकते हैं बच्चों, इनका एग्जाम्पल हो सकता है रेडिश, कैरेट, कैबेज, बीट, ठीक है बच्चों। तो ऐसे प्लांट्स होते हैं बाइनियल जो एक साल में फर्स्ट ईयर जो होता है उनका, उसमें वो वेजिटेटिव ग्रोथ करते हैं और सेकेंड ईयर में उनकी रिप्रोडक्टिव ग्रोथ होती है और उसके बाद में अल्टीमेटली उनकी डेथ हो जाती है। ऐसे प्लांट्स को क्या बोलते हैं, बाइनियल प्लांट्स बोल देते हैं। What is perennial plants? ऐसे प्लांट जो अपना लाइफ स्पैन जो है वो बहुत सालों में कंप्लीट करते हैं, यानी इनके लिए हम क्या बोल सकते हैं बच्चों, these are the plants which completes its life cycle in many years. बच्चों बहुत सालों में अपना लाइफ स्पैन जो है वो कंप्लीट करते हैं, उन्हें हम क्या बोल देते हैं, उन्हें हम पेरेनियल प्लांट बोल देते हैं। बच्चों पेरेनियल प्लांट के एग्जाम्पल की यदि हम बात करें तो कौन से प्लांट हैं जो कई सालों तक सर्वाइव करते हैं और अपना लाइफ स्पैन दो साल से ज़्यादा में कंप्लीट करते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे मैंगो, गुआवा, एप्पल, ठीक है बच्चों, तो वो क्या हो जाएंगे, पेरेनियल प्लांट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये तो हमने देखा कि एनुअल, बायनियल और पेरेनियल प्लांट्स क्या होता है बच्चों। इसके बाद में हम कुछ और भी टर्म्स की यहाँ पर बात करते हैं मॉर्फोलॉजी के रिलेटेड, कि प्लांट्स जो है वो, अ, हर्ब, श्रब एंड ट्रीज, ऐसे थ्री टाइप के होते हैं बच्चों। तो यहाँ पर हर्ब, श्रब और ट्रीज का मीनिंग क्या है बच्चों, अ, किस टाइप के प्लांट जो होते हैं उन्हें हम हर्ब बोलते हैं, किस टाइप के प्लांट होते हैं उन्हें हम श्रब बोलते हैं, और किस टाइप के प्लांट होते हैं उन्हें हम ट्रीज बोलते हैं। बच्चों हर्ब जो होते हैं वो ऐसे प्लांट होते हैं जो छोटे भी हैं, स्मॉल साइज के हैं और उनके अंदर वुडी टिश्यू एब्सेंट होता है। यानी हर्ब जो है वो कौन से प्लांट है बच्चों, small plants without woody tissue. उन प्लांट्स को हम क्या बोल देंगे, हर्ब बोल देंगे। एग्जाम्पल बता सकते हो क्या हर्ब के? हर्ब के एग्जाम्पल में आ सकता है बच्चों, जैसे, जैसे हम बात करें राइस, वीट, ग्रास, मिंट, तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे पोटैटो, टोमेटो क्या है, हर्ब हैं। इनके अंदर वुडी टिश्यू नहीं है, सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है, छोटे साइज के होते हैं। श्रब की जब हम बात करेंगे बच्चों तो ये किस टाइप के प्लांट हैं, these are relatively taller, relatively long and woody tissue present, woody tissue present. तो ऐसे प्लांट जो रिलेटिवली बड़े हैं और उनके अंदर वुडी टिश्यू प्रेजेंट होता है। रिलेटिवली बड़े का मतलब हर्ब से बड़े होते हैं, ज़्यादा बड़े भी हो सकते हैं, कुछ, अ, छः फीट सात फीट तक के भी हो सकते हैं बच्चों, और छोटे साइज के भी हो सकते हैं, लेकिन उनके अंदर वुडी टिश्यू प्रेजेंट है तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, श्रब बोल देते हैं। एग्जाम्पल की यदि हम बात करें बच्चों तो इसके अंदर आ सकता है rose, China rose, lemon etcetera. क्या हो जाएंगे, जिजीफस, बेर वगैरह जो है वो भी श्रब में आएगा बच्चों, तुलसी जो है वो श्रब में आएगा। तो ऐसे एग्जाम्पल हो सकते हैं श्रब के। और ट्रीज की बात करें हम तो कैसे होते हैं बच्चों, taller, taller plants with woody tissue. जो बहुत ही टॉल प्लांट है, बड़े प्लांट है और वुडी टिश्यू है, वो क्या होते हैं, ट्री होते हैं, लाइक मैंगो, बेनियन, गुआवा, ठीक है बच्चों, जामुन, ऐसे सब प्लांट। अब बच्चों यहाँ पर कुछ ऐसे भी प्लांट हैं जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। जैसे मैं बोलूँ बनाना, बनाना जो है वो टॉल तो होता है, क्या वो ट्री है कि हर्ब है कि श्रब है, क्या होता है बच्चों? तो ध्यान रखना कि बनाना जो है वो एग्जाम्पल होगा किसका, हर्ब का। बनाना जो है बच्चों वो हर्ब होता है, जबकि वो टॉल है लेकिन बच्चों उसके अंदर वुडी टिश्यू नहीं होता है, ध्यान रखना। बनाना किसमें आएगा? हर्ब में। ऐसे ही बच्चों हम बात करें कि जो शुगर केन है वो क्या होता है? शुगर केन ग्रास फैमिली का तो है ही बच्चों, पोएसी फैमिली का तो है ही, और हर्ब की कैटेगरी में आता है। ठीक है बच्चों, ऐसे ही हम बैम्बू की बात करें तो बैम्बू जो है बच्चों वो टॉल होता है, टॉल लाइक ट्रीज, लेकिन एक्चुअल में वो पोएसी का मेंबर है, ग्रास लाइक प्लांट होता है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से बच्चों यहाँ पर डिफरेंट टाइप के प्लांट, हर्ब, श्रब और ट्रीज क्या होते हैं उसके बारे में हमने यहाँ पर देखा। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं एनुअल, बाइनियल, पेरेनियल देख लिया, हर्ब, श्रब और ट्री देख लिया। बच्चों एक और भी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी यहाँ पर मोनोकार्पिक और पॉलीकार्पिक प्लांट्स क्या होते हैं उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। मोनोकार्पिक प्लांट वो होते हैं जो अपनी लाइफ टाइम के अंदर सिर्फ एक बार ही फ्लावरिंग और फ्रूटिंग करते हैं, और पॉलीकार्पिक प्लांट वो होते हैं जो अपनी लाइफ में कई बार फ्लावरिंग फ्रूटिंग करते हैं। ठीक है बच्चों, इनके बारे में डिटेल में जो है वो हम देखेंगे जब हम रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो उसके अंदर। यहाँ पर बच्चों अब हम एक एक करके प्लांट के जो डिफरेंट ऑर्गन्स हैं उनके बारे में डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बच्चों हम लोग पढ़ने वाले हैं किसके बारे में? सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं रूट के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों टॉपिक the root. तो बच्चों यहाँ पर रूट क्या होता है? रूट है प्लांट का अंडरग्राउंड पार्ट। मोस्टली हम क्या देखते हैं कि रूट जो है वो प्लांट का अंडरग्राउंड पार्ट होता है, नॉन ग्रीन होता है और उसके ऊपर नोड इंटरनोड एब्सेंट होते हैं बच्चों, और ये पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक होते हैं, पॉजिटिवली हाइड्रोट्रॉपिक होते हैं और नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक होते हैं। तो मैं क्या बोल सकता हूँ रूट के लिए कि it is, it is the underground part. Mostly कैसा होता है? अंडरग्राउंड होता है, underground part of, part of the plant, that is, that is mostly non green, non green होता है बच्चों, और क्या पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक। बच्चों पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक का मतलब समझते हो क्या? यानी वो किसकी तरफ मूव कर रहा होगा? वो नीचे की तरफ मूव कर रहा होगा, वो अर्थ की तरफ मूव कर रहा होगा, इसलिए हम बोलते हैं ग्रो कर रहा होगा, इसलिए बोलेंगे हम positively geotropic. Then positively hydrotropic, कैसा होता है बच्चों? Positively hydrotropic and negatively, negatively phototropic, light के अपोजिट डायरेक्शन में ग्रो कर रहा है, इसलिए हम क्या बोलेंगे? Negatively phototropic.
ठीक है बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि रूट को यदि हमें स्टेम से डिफरेंशिएट करना है, अलग करना है, तो बहुत ही खास बात क्या है कि रूट के ऊपर नोड इंटरनोड्स एब्सेंट होते हैं। यानी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, node and internodes are absent on root. Root के ऊपर नोड इंटरनोड जो है वो एब्सेंट होते हैं बच्चों, ये बात ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली इनके ऊपर बड वगैरह जो है वो भी एब्सेंट होते हैं, बट कुछ केसेस में प्रेजेंट भी हो सकते हैं। तो रूट के बारे में इंपॉर्टेंट बात पता पड़ा, रूट नॉन ग्रीन है, पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक है, यानी अर्थ की तरफ ग्रो करेगा, पॉजिटिवली हाइड्रोट्रॉपिक है, वाटर की तरफ ग्रो करेगा, नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक है, यानी कि लाइट से अवे जाएगा, दूर जाएगा। ठीक है बच्चों, then node और इंटरनोड जो होते हैं वो इनके अंदर एब्सेंट होते हैं बच्चों। अब इसके बाद में बच्चों रूट जो है उसके, उसका फंक्शन क्या है, what is the main function of root. Root का फंक्शन क्या है बच्चों? रूट का मेन फंक्शन है एनकरेज। ठीक है बच्चों, यानी ये क्या करता है, ये प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करता है। सेकंड, इसका फंक्शन यदि हम बात करें तो क्या कर रहा है, एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, absorption of water and mineral. ये दो मेन फंक्शन है। इनके अलावा बच्चों ये स्टोरेज में भी हेल्प करता है और कई बार ये फोटोसिंथेसिस में, फ्लोटिंग में, नाइट्रोजन फिक्सेशन में, ऐसे डिफरेंट फंक्शंस जो हैं वो भी परफॉर्म करते हैं। तो बच्चों ये तो हुआ रूट बेसिकली होता क्या है। अब बच्चों हम देखते हैं कि रूट के डिफरेंट पार्ट्स जो हैं वो कौन-कौन से होते हैं। रूट के पार्ट्स देख ले रहे हो बच्चों यहाँ पर। अब different zones of root, root के ऊपर डिफरेंट जोन जो है वो कौन-कौन से होते हैं बच्चों। तो यहाँ पर रूट के ऊपर जो बच्चों जोन है उसे हम मेनली थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, meristematic zone, elongation zone and maturation zone. इनके इसके अलावा बच्चों टिप के ऊपर, इसके टिप के ऊपर एक एक्स्ट्रा पार्ट और भी है जिसे हम क्या बोल देते हैं, इसे बोल देते हैं हम रूट कैप। थिम्बलाई क्या होता है, रूट कैप होता है। यानी क्या क्या जोन बोल रहे हैं बच्चों, ये जो सबसे नीचे वाला पोर्शन है इसे हमने क्या बोला, ये बोला है हमने रूट कैप। रूट कैप के ठीक ऊपर वाला पोर्शन जो है बच्चों, यहाँ पर, यहाँ पर सेल्स जो हैं बहुत ही कॉम्पैक्टली अरेंज होते हैं और क्विकली डिवाइड कर रहे होते हैं। तो ये वाला पोर्शन जो होगा बच्चों, जो क्विकली डिवाइडिंग सेल से बन रहा है, इस पोर्शन को हम क्या बोलेंगे, इस पोर्शन को हम बोलेंगे जोन ऑफ division, zone of division या फिर इसे हम मेरिस्टेमेटिक रीजन भी या मेरिस्टेमेटिक जोन जो है वो भी बोल देते हैं। इसके ऊपर वाले पार्ट की बात करें बच्चों तो यहाँ पर सेल जो है उनका साइज जल्दी जल्दी क्या होता है, लंबा होता है, एलोंगेट होता है, इसीलिए इस जोन को हम क्या बोलेंगे, जोन ऑफ एलोंगेशन। सेल का साइज बड़ा होगा और इस रेंज में लेंथ जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ती हुई हमें दिखाई देगी। तो इस रीजन को क्या बोल दोगे बच्चों, zone of elongation. This is zone of elongation. और बच्चों अल्टीमेटली क्या होगा, जो आ, सबसे प्रॉक्सिमल मोस्ट पार्ट है रूट का, वहां पर हम क्या देखते हैं कि सेल्स जो है वो डिफरेंशिएट होना स्टार्ट हो जाती है डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए। इनके अंदर एपिडर्मिस बन जाएगा। एपिडर्मिस में क्या होगा बच्चों, रूट हेयर जो है उनका फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, इसके अंदर कॉर्टेक्स वगैरह बन जाएंगे बच्चों, फिर एंडोडर्मिस वगैरह बन जाएगा। तो इस तरीके से डिफरेंट रीजन जो है वो यहाँ पर बनने लग जाते हैं, जाइलम फ्लोएम जो है वो बनने लग जाता है। तो इस तरीके से डिफरेंशिएशन जो है वो हो जाता है। तो इस जोन को क्या बोलते हैं जिसके अंदर डिफरेंशिएशन हो गया, जोन ऑफ मैचुरेशन। और बच्चों एक इंपॉर्टेंट बात क्या दिख रहा है कि यहाँ पर जोन ऑफ मैचुरेशन पे ही आपको रूट हेयर देखने को मिलेंगे। तो कौन-कौन से जोन हो गए बच्चों यहाँ पर? यहाँ पर जो जोन प्रेजेंट हैं उनमें एक है रूट कैप, दूसरा है zone of division. Zone of division जो है उसे हम और क्या बोलते हैं बच्चों, उसे हम बोल देते हैं मेरिस्टेमेटिक, मेरिस्टेमेटिक रीजन। Then बच्चों थर्ड जो है वो कौन सा रीजन है, that is zone of elongation. कौन सा जोन है, zone of elongation. And fourth is zone of maturation. ठीक है बच्चों, तो ये रीजन्स या जोन जो है वो प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, रूट कैप के अंदर। एक एक करके हम बात करते हैं बच्चों। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर रूट कैप के बारे में। फर्स्ट जो बच्चों हम यहाँ डिटेल में देख रहे हैं वो है रूट कैप। बच्चों रूट कैप क्या होता है? रूट कैप जो है वो एक thimble shaped cap like structure जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट है, डिस्टल मोस्ट पार्ट के ऊपर प्रेजेंट है। कैसा स्ट्रक्चर है, थिम्बल शेप्ड या cap like structure on meristematic zone. Meristematic zone, meristematic zone जो है उसके ऊपर हम थिम्बल शेप्ड या कैप लाइक स्ट्रक्चर जो है वो देख रहे हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं बच्चों, उसे बोल देते हैं हम रूट कैप। ठीक है बच्चों, रूट कैप जो है उसका फंक्शन क्या होता है बच्चों, रूट कैप जो है वो क्या करता है? एक काम तो क्या हो जाएगा, protection, protection of meristematic tissue.
क्योंकि उसके ऊपर प्रेजेंट है, क्या करेगा? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू या मेरिस्टेमेटिक जोन जो है उसको प्रोटेक्शन का प्रोवाइड करेगा। दूसरा बच्चों क्या होता है, इसके अंदर बहुत सारे गोल्जी बॉडीज होते हैं। क्या होते हैं? बहुत सारे गोल्जी बॉडी। तो इसीलिए क्या करता है, it secretes, secretes mucilage and helps in, helps in penetration of soil, penetration of soil, soil को पेनिट्रेट करने में हेल्प करेगा बच्चों। क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे गोल्जी बॉडी हैं, म्यूसिलेज को सिक्रेट करता है और लुब्रिकेट करता है ताकि रूट जो है वो इजीली सॉइल पार्टिकल्स के बीच में ग्रो कर पाए। ठीक है बच्चों, इसके अलावा रूट कैप का और भी यदि हम फंक्शन की बात करें बच्चों, तो रूट कैप जो है वो, अ, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म जो है उसके लिए भी रेस्पॉन्सिबल होता है। पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म के लिए भी रेस्पॉन्सिबल होता है। बच्चों यहाँ पर ध्यान रखना कि कुछ प्लांट्स होते हैं उनके अंदर रूट कैप जो है वो मॉडिफाइड हो जाता है किसके अंदर? रूट पॉकेट के अंदर। Root cap is modified in root pocket. किसके अंदर होता है ऐसा? ये होता है के अंदर होता है बच्चों। इसका एग्जाम्पल है, अ, पिस्टिया, आइकॉर्निया, पिस्टिया, आइकॉर्निया, इनके अंदर रूट कैप जो है वो किसमें मॉडिफाई हो जाएगा? रूट पॉकेट में फ्लोटिंग में हेल्प करेगा। बच्चों एक और भी इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना है रूट कैप के रिगार्डिंग कि मल्टीपल रूट कैप किसके अंदर होता है? Multiple root cap is present in, multiple root cap जो है बच्चों वो किसके अंदर प्रेजेंट होता है? That is present in screw pine. Screw pine जो है बच्चों उसे हम बोल देते हैं पेंडेनस। क्या? पेंडेनस। पेंडेनस के अंदर मल्टीपल रूट कैप जो है वो प्रेजेंट होता है। तो बच्चों इतनी बातें आपको रूट कैप के रिलेटेड जरूर से ध्यान रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, ये तो एक जोन की बात हुई। अब बात करते हैं बच्चों दूसरे नेक्स्ट जोन की बात कर लेते हैं, zone of division. Zone of division क्या बोल रहे हैं इसको हम? मेरिस्टेमेटिक जोन भी बोल रहे हैं। यहाँ पर बच्चों जो सेल्स होते हैं वो स्मॉल साइज की होती हैं, छोटी छोटी सेल्स होती हैं, सेंटर में न्यूक्लियस होता है, कॉम्पैक्टली अरेंज होंगी, इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस जो है वो एब्सेंट होंगे, कुछ इस टाइप की सेल्स होती हैं। और बच्चों यही सेल जब डिवाइड करती है तो क्या होगा, इससे प्लांट की ग्रोथ होगी, रूट जो है उसकी ग्रोथ होगी, यानी किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है? It is responsible For growth of root. Root की ग्रोथ के लिए ये रेस्पॉन्सिबल होता है। और इसके अंदर फीचर्स क्या होंगे बच्चों? जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के फीचर होते हैं वही सारे होंगे, ठीक है। Then इसके बाद में हम बात करते हैं जोन ऑफ एलोंगेशन की। जोन ऑफ एलोंगेशन के अंदर क्या हो रहा है बच्चों, ये सेल्स जो हैं वो कैसी होती जा रही हैं, वो एलोंगेट होती जा रही है, लॉन्ग होती जा रही है कुछ इस तरीके से। क्या हो जाएगा, वैक्यूलाइजेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, वैक्यूल का फॉर्मेशन जो है वो स्टार्ट होने लग जाएगा, सेल का साइज बढ़ने लग जाएगा और maximum length increases in this region of root. तो ये रीजन जो है बच्चों, उस रीजन में ही सबसे ज़्यादा लेंथ जो है वो इंक्रीज होता है रूट का। कौन सा है वो? जोन ऑफ एलोंगेशन है। Then zone of maturation की बात करते हैं बच्चों, तो जोन ऑफ मैच्योरेशन जो है वो कैसा रीजन है? Proximal most part, proximal most part और जोन ऑफ रूट। और यहाँ पर बच्चों क्या होता है, सेल्स जो है वो डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं, सेल्स जो हैं वो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं और क्या होता है, अपना पर्टिकुलर फंक्शन करने के लिए जो है वो फिक्स हो जाएगी किस रीजन में, जोन ऑफ मैचुरेशन के अंदर। और यहाँ पर बच्चों जोन ऑफ मैचुरेशन जो है या इस रीजन में क्या प्रेजेंट होते हैं, रूट हेयर्स जो होते हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये हमने देखे कौन-कौन से रीजन्स या जोन जो है वो प्रेजेंट होते हैं रूट के अंदर और उनका क्या-क्या फंक्शन होता है, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद में जो रूट है उनके मॉडिफिकेशंस पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए। Bye bye.